हलो फ्रेंट्स वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारी इस यूटुप चनल बे आप देख रहे हैं नोने उनलिये तो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि महाराश्ट्रा बोर्ड 12th क्लास का रिजल्ट कब लगेंगा और उसके बाद जो है तो एडमिशन्स का भी स्टार्ट होंगे ये बात करेंगे ओके तो सबसे पहले अगर रिजल्ट की बात की जाए ऐस यूजल जो हमारा जनरली रिजल्ट लगता है वो में के लास्ट वीक में लगता है लेकिन अभी कुरोना की वज़ा से ऐसा हो सकता है कि जून के फर्स्ट या सेकेंड वीक में रिजल्ट लग जाए मतलब 15 जून से पहले आपका 12 का रिजल्ट जो है तो वो लग जाएंगा और उसके बाद जैसा ही 16 जून आएंगा उस दिन से मतलब रिजल्ट जीज दिन डिक्लियर होंगा उसके एक दिन बात से जो है तो BSC, BA, BCOM के एड्मिशन स्टार्ट हो जाएंगे ओके पूने के अंदर अगर पूने की स्पेसिफिकली बात की जाए तो और और यूनियर्सिटी की भी हम इसी तरह से आपको अपडेट देते रहेंगे और इंजिनियरिंग, फार्मासी ये एड्मिशन होंगे MST-CET के रिजल्ट के बाद MST-CET का एक्जाम जो है तो वो जून में कंडक्ट होने वाला है उसके बाद उसका जुलाई आगस्ट में रिजल्ट आएंगा तो उसके बाद जो है तो इंजिनियरिंग और फार्मासी के एड्मिशन स्टार्ट होंगे और नीट के भी बाद ज जल्द ही स्टार्ट होंगे तो उससे पहले आप जितने भी डॉकुमेंट्स लगते वो निकाल कर ले लीजिए थैंक्यू फॉर वाचिंग एंड प्ली सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियो और अपडेट्स